आपके सामने 2017 सितंबर पीआरटी का पेपर है। देखिए 2017 में वैकेंसी दो बार आई थी, दो बार रिक्रूटमेंट हुआ था एटॉमिक एनर्जी में, टीचर की रिक्रूटमेंट की बात कर रहा हूँ मैं। एक तो हमारा वाला बैच था जो फरवरी में नोटिफिकेशन आया था और आपका जून जुलाई, जून के आसपास उसकी फाइनल प्रोसेसिंग हो गई थी। फिर दूसरा हुआ था आपका इस टाइम पे जुलाई में उसका सर्कुलर आया था एंड आपका सितंबर में एग्जाम हुए थे जाकर के। तो ये वाला जो पेपर है आपका सितंबर वाला है 2017 का पेपर। और इस पेपर में आपको मैं जो करवाना चाहता हूँ और आपसे जो उम्मीद रखता हूँ कि आप इसमें ना क्वेश्चन आंसर पे फोकस मत करना। क्या करना कि आप, मैं देख रहा हूँ जो हमारी जितनी वीडियोज हैं और बाकी लोगों के पास भी जो जितने भी कैंडिडेट हैं उनमें कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा है, कन्फ्यूजन है और एक घबराहट है कि क्या होगा, कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि मोस्टली लोगों ने अभी तक एटॉमिक एनर्जी के एग्जाम में नहीं बैठे हैं। केंद्रीय विद्यालय फिर भी ट्राई कर लिया होगा, पेपर भी देख लिया होगा। एटॉमिक एनर्जी से वो थोड़े से घबराहट ज़्यादा है, जबकि है कुछ भी खास नहीं यहाँ पर, नॉर्मल चीज़ें हैं। कुछ ये है कि चीज़ें गायब हैं, उतना क्लियर नहीं बताया गया है। तो आप अपनी आंखों से क्वेश्चन पेपर देखिए, मीडियम देखिए किस क्वेश्चन का कौन सा मीडियम रहता है, डिफ़िकल्टी लेवल देखिए कि डिफ़िकल्टी का लेवल क्या रहता है, टॉपिक देखिए आप कौन कौन से टॉपिक पूछे गए हैं, उसको एनालिसिस कीजिए। क्वेश्चन पेपर को मैं भी एनालिसिस करवाऊंगा कि देखिए मैंने पीछे जो वीडियो बनाया था, पीछे वीडियो में आपने देखा होगा कि हर एक सब्जेक्ट का मैंने सिलेबस और टॉपिक बताया था। तो यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं इसमें आपको बताऊंगा रिलेट करते हुए कि कौन सा क्वेश्चन किस टॉपिक से उठा हुआ है, है ना। अपना लेवल देखें आप कि इस क्वेश्चन पेपर के हिसाब से आपका लेवल क्या है, कितना ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है ताकि आप उस डायरेक्शन में काम करें। और इस वीडियो के बाद जब आप क्वेश्चन पेपर को आप एनालिसिस करेंगे ना, मैं फिर से कह रहा हूँ क्वेश्चन के आंसर के पीछे मत भागना। अभी सिर्फ और सिर्फ अपना फियर ख़त्म करो, अपना डर ख़त्म करो, सिलेबस को समझो, टॉपिक को समझो, ठीक है। और दूसरी बड़ी बात, कुछ लोग कमेंट में पूछ भी रहे थे और कुछ लोग दूसरे कोचिंग जो कोचिंग वाले हैं वो आकर के यहाँ पर वो गलत तरीके की कमेंटबाजी भी कर रहे थे। मैं आपको बता देता हूँ कि मेरा एटॉमिक एनर्जी का कोई कोर्स कोई कोर्स प्लान नहीं है, ये बिल्कुल आप लोगों की हेल्प के लिए है और ना ही कोई कोर्स है और ना ही कोई मैं इसका जो है आपका स्किल टेस्ट का बैच ला रहा हूँ। ये बिल्कुल zone of pd, ये जो चैनल है, इस चैनल के थ्रू मैं आपका फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल एक भाई की तरह, ताकि आप लोग मौका मिला है तो उसमें सेलेक्ट हो जाइएगा। देखिए इस पेपर में आपका सबसे पहले हिंदी मिलेगा पंद्रह नंबर का और इंग्लिश मिलेगा पंद्रह नंबर का। पंद्रह क्वेश्चन हिंदी के, पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश के। इसमें क्वालिफाइंग हुआ करता था, अब क्वालिफाइंग नहीं है। अब क्वालिफाइंग जो है ओवरऑल पेपर में सिक्सटी परसेंट में। इस टाइम पर क्या होता था कि हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन में से चार नंबर लाने होते थे और इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन में से चार नंबर लाने कंपलसरी होते थे। तो ये सत्रह में हुआ करता था, लेकिन घबराइएगा नहीं और ये भी नहीं सोचिएगा कि पैटर्न चेंज हो गया तो इसका यूज क्या है। पैटर्न चेंज हो गया तो हिंदी यदि पूछी जाएगी आपसे, जो कंसर्न सब्जेक्ट में बताऊंगा अभी कंसर्न सब्जेक्ट, हाँ लोगों का ये भी डाउट था कि सर कंसर्न सब्जेक्ट में क्या है, पीआरटी का कंसर्न सब्जेक्ट में क्या है, तो वो भी इस वीडियो से आपका क्लियर हो जाएगा कि कंसर्न सब्जेक्ट का मतलब क्या है। तो देखिएगा हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन है इसमें, इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन है, करंट अफेयर के तीस क्वेश्चन है और रीजनिंग के तीस क्वेश्चन है। करंट अफेयर अब इतना ज़्यादा नहीं रहेगा, पैटर्न चेंज किया इन्होंने, इस टाइम पर करंट अफेयर के तीस क्वेश्चन थे लेकिन अब उतना नहीं रहेगा। अच्छा, कंसर्न सब्जेक्ट की बात करूँ मैं तो कंसर्न सब्जेक्ट आप देखिएगा उसमें हाँ हिंदी पंद्रह हो गया, इंग्लिश पंद्रह हो गया, तीस नंबर ये हो गए, करंट अफेयर तीस नंबर का हो गया और रीजनिंग तीस का हो गया, ये बन गया आपका नब्बे नंबर, नब्बे नंबर का बन गया। उसके बाद हम बात करते हैं आपको कि जो कंसर्न सब्जेक्ट है वो साठ नंबर का था, उसमें भी हिंदी फिर से पंद्रह नंबर की हिंदी पूछी जाएगी, उसमें इंग्लिश फिर से पंद्रह नंबर की पूछी गई, मैथ फिर से पंद्रह नंबर की पूछी गई और जो ईवीएस है वो पंद्रह नंबर का पूछा गया। अब इसको हम बारी बारी से करना शुरू करते हैं, ज़्यादा वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, हम फटाफट काम करेंगे। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर है इसका महात्मा गांधी, और इनके साथ एक व्यक्ति और थे एन एनी बेसेंट, जो कि उन्नीस सौ अठारह में उन्नीस सौ अठारह में महात्मा गांधी और एनी बेसेंट ने इस पर काम किया था। निम्नलिखित में से किस भाषा की लिपि देवनागरी है? पंजाबी जो भाषा है, पंजाबी भाषा की जो लिपि है वो गुरुमुखी लिपि है। उर्दू की जो लिपि है भाई, उर्दू की लिपि नस्तालिफ लिपि है, है ना। और मराठी जो है 1950 ईस्वी तक इसकी जो लिपि थी मोडी लिपि थी, लेकिन 1950 के बाद मराठी भाषा की जो लिपि कर दी गई देवनागरी लिपि कर दी गई थी। करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को मनाया जाता है, आपको पता होना चाहिए। वर्ष 2015 में दसवें विश्व सम्मेलन कहाँ, देखिए दसवां विश्व सम्मेलन इंपॉर्टेंट इसलिए है, ये दसवां विश्व सम्मेलन जो है ना ये हिंदी का है, क्वेश्चन में थोड़ा सा रह गया मिस, ये हिंदी का है। तो दसवां हिंदी का दसवां विश्व सम्मेलन भोपाल में हुआ था आपका वर्ष 2015 में। ये आपका 10 से 12 सितंबर 2015 को भोपाल में हुआ था, इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था। और आप यहाँ पर देखिएगा कि हिंदी से रिलेट करते हुए करंट अफेयर को और इसके बाद इस तरीके से पूछ लिया गया है। देखिए किसी संस्था के 25 वर्ष, आपको पता होना चाहिए कि जो 25 वर्ष 25 वर्ष के पूरा होने के बाद सिल्वर जुबली बनाया जाता है, जो ये है गोल्डन जुबली, स्वर्ण जयंती 50 के बाद मनाया जाता है, हीरक या डायमंड जुबली ये 75 के बाद मनाया जाता है और शताब्दी जो है 100 के बाद मनाया जाता है। पंचपनेश्वर कहानी के लेखक प्रेमचंद है, जिसने भी किया है, बिल्कुल ठीक है। स्त्री जो अभिनय करती है उसे क्या कहते हैं? अभिनेत्री कहते हैं। महात्मा बुद्ध ने अहिंसा का क्या दिया था? उपदेश दिया था। कथा सम्राट किसे कहा जाता है? प्रेमचंद को कहा जाता है। चलिए आगे चलेंगे।
शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। तो शुद्ध वर्तनी क्या है? ये तो है नहीं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। उदासीनता, छोटी ऊ की मात्रा हर्ष ऊ की मात्रा होती है। कवितावली किसकी रचना? देखिए फैक्चुअल भी है, हिंदी में ग्रामर के साथ साथ फैक्चुअल क्वेश्चन भी कुछ पूछे गए हैं रचना रचनाकार में से। तो कवितावली जो है तुलसीदास की रचना बिल्कुल करेक्ट है। रसायनों ने मिट्टी की डैश को नष्ट कर दिया, किसकी? उत्पादकता को। नेक्स्ट देखिए, साहित्य से संबंध रखने वाले को क्या कहते हैं? साहित्यिक, साहित्यिक कहते हैं। ठीक है, आगे चलिएगा। भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो भारत में जो सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है ना, इस, इसने तमिल लगाया लेकिन तमिल नहीं है। भारत में जो सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है वो हिंदी है, हिंदी। और ये जो है हिंदी जो भाषा है वो एक नंबर पे आता है दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह में जो जनगणना हुआ उसके हिसाब से, और लगभग forty three percent population, forty three percent जो पॉपुलेशन है वो हिंदी बोलती है। दूसरे नंबर पे आता है आपका बांग्ला। बांग्ला जो भाषा है वो दस करोड़ लोग बोलते हैं इंडिया में। सेकेंड नंबर पे सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा बांग्ला है, जो कि दस करोड़ लोग लगभग आठ परसेंट बोलते हैं। और तीसरे नंबर पे आपका मराठी है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अंग्रेजी शब्द प्रिंसिपल का हिंदी समानार्थी शब्द क्या है? तो ये आपका प्रधानाचार्य होगा, कोई डाउट ही नहीं है। और पी एल ई तो उसका मतलब सिद्धांत हो जाता है, नियम हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, इंग्लिश का पंद्रह क्वेश्चन है, उसका सेक्शन देखिएगा। और आप साथ के साथ आप प्रैक्टिस भी करते रहें, प्रैक्टिस भी करें और देखें। जैसे ये देखिए, select the word that is most similar in meaning to the word given in capital letter. Similar in meaning यानी सिनोनिम पूछा गया है। एब्स्टेमियस, एब्स्टेमियस का मतलब होता है संयमी या अल्पाहार, तो इसका सेम मीनिंग वाला जो है ना मॉडरेट होगा। क्या होगा? मॉडरेट होगा। अफेबल, अफेबल का मतलब तो क्या होता है? मिलनसार, सुशील। देखिए अफेबल यहाँ भी है, अफेबल यहाँ भी है। तो इस तरह का जो टेक्निक है ना, जब आप प्रैक्टिस करेंगे, अपना माइंड ओपन रखेंगे, इस तरह का टेक्निक का यूज करेंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा और सिलेक्शन में आपकी मदद करेगा। अफेबल का मतलब क्या है? मिलनसार। और यहाँ क्या पूछा गया है? अपोजिट इन मीनिंग यानी एंटोनिम पूछा गया है। तो अफेबल का मतलब जब मिलनसार है तो हार्ड वर्किंग नहीं होगा, रिक्लूज, चार्मिंग, इम्पोलाइट। पोलाइट कौन होता है? जो व्यक्ति बहुत विनम्र होता है। इम्पोलाइट कौन हो जाएगा? जो विनम्र नहीं है, विनम्र का अपोजिट उग्र है। तो अफेबल मिलनसार होता है, इसका अपोजिट उग्र हो जाएगा। Choose the one that best fits the meaning of the sentence as a whole. अच्छा, इसी वीडियो के लास्ट में आपका जो कंसर्न सब्जेक्ट वाला भी हम करेंगे, तो थोड़ा सा आप क्या करें, यदि आपको लगता है कि आप कर सकते हैं, इसको छोड़ के आगे वाला पार्ट देख सकते हैं। अदरवाइज वीडियो को क्या करें, लाइक जरूर करें मेरे दोस्तों, क्योंकि टाइम निकाल के आप, आप लोगों के लिए करना पड़ता है। और लाइक करें, शेयर कर दें जो भी आपके सर्कल में तैयारी करने वाले लोग हैं, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ के साथ वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने टेलीग्राम चैनल वगैरह दिखाया है, तो टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। टाइम टू टाइम वहाँ पर जो भी वीडियो बनती है, जो भी कंटेंट होता है, पीडीएफ होता है, नोटिफिकेशन होता है, टीचिंग फील्ड से रिलेटेड, वैकेंसी से रिलेटेड, एग्जाम के रिजल्ट से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें वहाँ टाइमली डाल दिया जाता है, तो आप अपडेटेड रहेंगे। Choose the one that best fit the meaning of the sentence as a whole. The weather in the far फिल इन द ब्लैंक करना मेनली। तो the weather in the far north is not, इसका करेक्ट आंसर होगा ना एज। अच्छा, ये किस टॉपिक से क्वेश्चन बना है? ये इंग्लिश के ग्रामर में एक टॉपिक होता है यूज ऑफ एज। एज का प्रयोग कैसे करना है, कहाँ पे होता है, उसमें से क्वेश्चन बना हुआ है। तो ये आपको करेंगे। मैंने आपको बुक सजेस्ट किया था इंग्लिश के लिए, प्लिंथ टू पैरामाउंट कैडरी कैंपस या जो भी है, मतलब जो एसएससी का इंग्लिश का बुक होता है, उसमें बढ़िया तरीके से इसका यूज होता है, यूज बताया गया है, आप उसको देख करके आराम से कर सकते हैं। Choose the pair of words from the given alternative which complete the sentence effect. A dash response is one that is made with dash. एक स्टूपिड रिस्पॉन्स वो है जो डर के साथ बनाया गया है। A speedy response is one that is made with alacrity and a sure response is one that is made with slowness. इसमें करेक्ट आंसर जो होगा ना भैया, वो होगा स्पीडी एंड एलेक्रिटी। यानी एलेक्रिटी मतलब क्या होता है? अति उत्साह, अति उत्साह, जोश में। तो जब आप अति उत्साह में आंसर देंगे, जोश में आंसर देंगे, तो आपका आंसर क्या होगा? स्पीडी होगा, फास्ट होगा, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए, Tiwari's well wishers went to the extreme to dash his business reputation. यानी तिवारी के जो वेल विशर थे, उसके शुभचिंतक थे, उसके बिजनेस के रेपुटेशन को क्या करेंगे? उसके बिजनेस के रेपुटेशन को नुकसान तो पहुंचाएंगे नहीं, क्योंकि उसके वेल विशर थे। तो to speak his business reputation नहीं, टू इनहेंस, उसके बिजनेस के रेपुटेशन को और ज़्यादा बढ़ा दिया। Mark the correctly spelled option. देखिए स्पेलिंग वाला क्वेश्चन, स्पेलिंग का टॉपिक मैंने लिखवाया था, इंग्लिश का सिलेबस का जो वीडियो है, सिलेबस का जो वीडियो मैंने बनाया हुआ है उसमें देखेंगे तो इंग्लिश में मैंने आपको स्पेलिंग का दे रखा है। तो कंपटीशन का पूछा हुआ है, सिंपल सी बात है, थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल नहीं था, सत्रह में स्टार्टिंग ही था, ज़्यादा वेल नोन नहीं था, लेकिन धीरे धीरे कंपटीशन बढ़ रहा है, तो ये लोग भी अपना पेपर एग्जाम का लेवल बढ़ा रहे हैं धीरे धीरे। तो कंपटीशन का करेक्ट स्पेलिंग ये हो जाएगा। कंपटीशन की तैयारी करते हैं आप लोग तो आपको पता होना चाहिए। Pick out the option that has a relationship similar to the one between the, यानी यहाँ पर जो रिलेशनशिप है इन दोनों शब्दों में, ऐसा ही रिलेशनशिप खोजना है। तो जो शिप है, जो जहाज है, उसकी पार्किंग यहाँ पर होती है, है ना। तो कार की पार्किंग कहाँ होती है? कार की पार्किंग पार्क में होता है, कार को पार्क किया जाता है। Mark one option that best explains the meaning of the underlined portion. The minister ordered the police to deal with criminal with an iron hand. यानी यहाँ पर क्या हुआ है, अंडरलाइन किया हुआ है कुछ वर्ड्स को, कुछ शब्दों को अंडरलाइन किया हुआ है, इसका अर्थ बताना है। तो इसका अर्थ क्या होगा? मिनिस्टर ने क्या किया, पुलिस को ऑर्डर, मिनिस्टर ने पुलिस को ऑर्डर दिया कि क्रिमिनल के साथ आयरन हैंड से डील करो, मतलब बिल्कुल कड़ाई के साथ, सख्ती के साथ उनको डील करो। Mark the option that best explains the meaning of the underline word. This is the historic spot where Mahatma Gandhi, यानी जो हिस्टोरिक वर्ड है इसका मतलब इस लाइन के संदर्भ में निकालना है, तो हिस्टोरिक मतलब यहाँ पर फेमस से है। Complete the following sentence, Danny wanted dash new bicycle for the Christmas. तो न्यू से पहले क्या आएगा, एन तो आएगा नहीं, क्योंकि न्यू का जो उच्चारण है, प्रोनाउंसिएशन है, न से है, न जो कि स्वर नहीं है, तो एन नहीं आएगा। अच्छा, Danny wanted dash new bicycle, मतलब कोई खास साइकिल नहीं चाहिए उसे, कोई, कोई स्पेसिफिक साइकिल के बारे में बात नहीं हो रही, कोई भी न्यू साइकिल चलेगी, तो द भी नहीं आएगा, इज तो आएगा नहीं यहाँ पर, तो अ करेक्ट आंसर बच जाता है। Complete the sentence using the correct word from the option. Do you know the reason, do you know the reason dash she is so upset, do you know the reason why she is so upset. ठीक है, व्हेन नहीं, व्हेन शी इज अपसेट नहीं, वह कब अपसेट होती है, कारण जो है ना, कारण किसका होता है, रीजन किसका होता है, वाई का, वाई का रीजन होता है। Next, complete the, complete the sentence using the correct words from the options. My car, जितनी व्हीकल होती है ना, व्हीकल जितनी खराब होती हैं उसके लिए आप देखेंगे ब्रोक डाउन, ब्रेक डाउन शब्द का प्रयोग होता है व्हीकल के खराब होने पर। तो ब्रोक थ्रो नहीं आएगा, ब्रोकअप नहीं आएगा, ब्रेकअप तो दिल का होता है, ब्रेकिंग नहीं होगा, ब्रेक डाउन गाड़ी का जब खराब होती है तो उसके लिए ब्रेक डाउन शब्द यूज किया जाता है, तो उसी का सेकंड फॉर्म है तो ब्रोक डाउन हो जाएगा। Mark the option that best explains the meaning of the underlined sentence. To show white feathers, ये जो है ना इडियम एंड फ्रेजेस में से है, इसका एक मीनिंग है। आप देखेंगे, आ, मैं बार बार साहब आपको वही कहता हूँ कि सिंपल सी बुक लीजिए, आप कोचिंग के चक्कर में ना पड़िएगा, और कोर्स तो बिल्कुल मत खरीदना। आपको करना भी हो ना, आपका मन भी हो बहुत ज़्यादा और आपका बेस वीक हो, तो आप क्या करना, कोई बढ़िया सा टीचर लो जो इंग्लिश पढ़ाता है, अच्छा इंग्लिश में एक्सपर्ट है, आप उसका कोर्स लो इंग्लिश का। को आपको हिंदी की तैयारी करनी है तो कोई हिंदी का जो बढ़िया टीचर है आप उसका कोर्स लो हिंदी का। इस तरीके से काम करो। जो पैकेज बेचते हैं ना पूरा का पूरा पैकेज, उस पर बड़ा सा नो कर दो, नो पैकेज नहीं लेना किसी का। टू सो वाइट फेदर्स, इसमें देखिएगा इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है डरपोक, टू सो कोवार्डिस, याद कर लो इसको बिल्कुल। इडियम फ्रेजेस तो आपको जुबान पर रटे होने चाहिए। Complete the sentence with the most suitable option from the group. It is easy to trace misplaced luggage if it is properly labelled. अब इसमें आप कंफ्यूज हो सकते हैं योर पैक्ड में भी। It is easy to trace your luggage if it is, अब यहाँ पर यदि यो आन, योर आना होता ना तो यहाँ पर इट नहीं आता, यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आता if you have properly packed it, है ना, या लेबल्ड इट, तो यू नहीं है यहाँ पर, जो सेंटेंस है इट है, यानी बैग के बारे में ही बात हो रही है, तो कोई अलग सा ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन यहाँ नहीं बनेगा, मिसप्लेस्ड यहाँ पे ठीक है।
Mark the option that stands for the given statement, the story of man written by another person. देखिए, जब अपनी स्टोरी व्यक्ति खुद लिखता है तो उसे कहते हैं ऑटोबायोग्राफी, और जब दूसरा लिखता है उसे कहते हैं बायोग्राफी। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बायोग्राफी हो गया। ये सिंपल सिंपल इडियम फ्रेजेस हैं, आप टॉपिक देख लीजिएगा। इडियम फ्रेजेस हैं आपके, एज का प्रयोग है, प्रीपोजिशन का प्रयोग कैसे करना है वो है आपका, है ना, फ्रेजल वर्ब्स, फ्रेजल वर्ब्स के ऊपर क्वेश्चन बना हुआ है। आप देखिएगा ये जो है आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है, पार्ट टू करंट अफेयर थर्टी क्वेश्चन है। और जो बच्चे इंग्लिश मीडियम को लेकर कंफ्यूज होते हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं आराम से कि यहाँ पर करंट अफेयर के तीस क्वेश्चन, तीस के तीस क्वेश्चन जो है कम्प्लीटली इंग्लिश मीडियम में है, इसमें हिंदी मीडियम का कहीं पे कोई जिक्र नहीं है। मैं सिंपल पढ़ दूंगा, आप देख लीजिएगा। आपको यहाँ पर ये देखना है क्योंकि करंट अफेयर हो गए पुराने, तो ये करंट अफेयर आपके काम के नहीं है, ठीक है, क्योंकि सात साल हो गए, सात साल नहीं सॉरी पाँच साल हो गए, तो करंट अफेयर कभी भी पाँच साल पुराना नहीं पूछा जाता। आपको क्या करना है फिर, करंट अफेयर आपके किस काम का है? करंट अफेयर आपके इस काम का है कि आप यहाँ पर क्या करें, आप यहाँ पर देखें कि करंट अफेयर किस किस सेक्शन से बना है। जैसे who is the current chief justice of India, यानी इंडिया में आज की डेट में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पोस्ट पे जो व्यक्ति बैठे हुए हैं वो आपके जुबान पे रटा होना चाहिए। चाहे नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, चाहे न्यू चीफ जस्टिस बने हों, जो भी लोग हैं, जो न्यू रिक्रूटमेंट हुई है टीचर्स की नहीं, जो हायर ऑफिशियल से हैं और जो संवैधानिक संस्थाएं, संवैधानिक पद हैं उनके ऊपर, तो वो आपको पता होना चाहिए। इस टाइम पे जे एस खैर साहब बने थे, तो वो वहाँ पर दिया हुआ आंसर। नेक्स्ट है which is the first in the world to ban metal mining. तो सेल्वाडोर ने उस पर उस टाइम जो माइनिंग है उसको बैन किया था, तो इंटरनेशनल, ये इंटरनेशनल खबर है, वहाँ से भी बना था, तो ये इंटरनेशनल खबरें भी आपको कुछ पता होना चाहिए। भीम मोबाइल ऐप, यानी कुछ जो देखिए मैंने जो करंट अफेयर का सिलेबस बताया था आपको वीडियो में, सिलेबस वाले वीडियो में, तो वहाँ पर आपको पता होगा कि मैंने बैंकिंग, इकोनॉमी, मार्केट, इन पे थोड़ा सा ज़्यादा जोर डाला था। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि आराम से अभी और आगे आपको दिखेगा कि ऐसा लगेगा जैसे टीचर का एग्जाम नहीं बल्कि बैंकिंग का एग्जाम है। तो करंट अफेयर में उन्होंने अच्छा खासा इस तरह के क्वेश्चन डाले हैं। भीम, तो फुल फॉर्म भी आपको याद होने चाहिए, फुल फॉर्म थोड़ा सा करके जाना। Which is an integrated enforcement solution to manage traffic violation through mobile app. जो नए नए तरह के मोबाइल ऐप वगैरह लॉन्च हो रहे हैं, पोर्टल लॉन्च हो रहे हैं, उस वो याद करके जाना। Which state government has recently launch Adarsh Gram Yojana, ये तो करना ही पड़ेगा। जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट नई नई योजनाएं लागू कर रही हैं वो आप कर लेना। और इसके लिए मैंने आपको सही तरीका बताया, आप छोटे छोटे करंट अफेयर की मैगजीन के पीछे पड़ेंगे तो आपको इतने फैक्ट बता देंगे, इतने फैक्ट बता देंगे कि आप परेशान हो जाएंगे याद करते करते। तो सिंपल थोड़ा सा खर्चा लगेगा, लेकिन प्रतियोगिता दर्पण वगैरह जैसी जो आ, करंट अफेयर की मैगजीन्स हैं ये क्या करती हैं कि जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है उसी के ऊपर यूपीएससी के लिए आर्टिकल छापती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार हो सकता है कि आपको कोई खबर छोटी लगती है लेकिन वो इंपॉर्टेंट, तो प्रतियोगिता दर्पण की इतनी मास्टरी है कि वो पकड़ लेता है उसको कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है। तो आपको बहुत ज़्यादा तो पढ़ना नहीं है, आपको लिमिटेड पढ़ना है। और इस बार तो वैसे भी करंट अफेयर कम हो गया है, इतना करंट अफेयर तीस नंबर का करंट अफेयर तो रहेगा नहीं, तो वो चीज़ आपको करना चाहिए। बाकी यदि आपका बजट कम हो, इस तरह की दिक्कत हो, तो ऑनलाइन भी कोई चैनल वगैरह पकड़ सकते हैं, देख लीजिए उसको किसका क्या ट्रैक रहा है, कितना क्या करवाते हैं। जो भर भर के करंट अफेयर करवाए उसके पीछे मत पड़ना, वो आपका टाइम वेस्ट करा देंगे, आपको कन्फ्यूज करवा देंगे, ठीक है। सेलेक्टिव मटेरियल देखना। थर्टी सिक्स देखिए, व्हाट इज द थीम. जितने भी days celebrate, day and week celebrate होते हैं उसका थीम आपको पता होना चाहिए। तो इसका जो थीम था नेशनल सेफ्टी वीक का, उसमें था keep each other safe. India's longest cable state उस टाइम पर बना था, लॉन्च हुआ था नर्मदा नदी पर, सबसे लंबा केबल वाला जो ब्रिज होता है, इसलिए वो करंट अफेयर में आया था। तो इस तरह का कोई इंडिया, इंडियन लेवल पर, राष्ट्रीय स्तर पर कोई रिकॉर्ड मेकिंग काम होता है तो आपको पता होना चाहिए। Which committee has recently recommended quota for girls student in IIT, ये तिमोथी गंसाल्वे कमेटी थी। बैरन आइसलैंड, ये आपका ज्योग्राफी से रिलेटेड है, अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड में है। Which country will host the FIFA world cup, ये स्पोर्ट्स से आ गया आपका। Which tiger reserve in India, ये आपके रिजर्व वगैरह से आगे है ना। Which award, ये अवार्ड एंड प्राइजेस ऑप्शन से ये आपका पद, पद्मश्री मिला था। ऑप्शन जिसमें ठीक है लगभग लगभग सही है, जो गलत होगा मैं बता दूंगा वहाँ पर। The nation wide Swachh Shakti Kaptan Saptah has been launch from which city, Gurugram से हुआ था, बिल्कुल सही बात है। मार्च दो हज़ार सत्रह में लॉन्च हुआ था, इसलिए थोड़ा सा करंट अफेयर में था। Which Indian Institute of Technology IIT ने first quality and reliability school की स्थापना की है, तो ये आईआईटी खड़गपुर है। On which day national voters day 2017, तो नेशनल वोटर्स डे 2017 हो, 18 हो, 19 हो, हर साल 25 जनवरी को ही सेलिब्रेट किया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। India's first vertical garden Bangalore में हुआ था। Which state has started a state level Prarambh school for teachers education, teachers की शिक्षा के लिए प्रारंभ स्कूल किसने किया था? हरियाणा ने किया था। My first fully India made train Medha, Medha को कहाँ से कहाँ चलाया गया था? दादर से बोरीवली के बीच में। तो ये ट्रेन वगैरह है, बुलेट ट्रेन <laughs> तो नहीं आ पाई, लेकिन ट्रेन वगैरह में या फिर मेट्रो वगैरह की रिलेटेड जो खबरें होंगी वो आपको पता होना चाहिए, या फिर कोई नया एयरपोर्ट वगैरह खुला है तो आपको पता होना चाहिए। India became net exporter of electricity in which year? 2017।
Who is the author of the book Feroz the forgotten Gandhi? Bertil Falk. ये थोड़ा सा एक पॉलिटिकल बुक है तो हो सकता है उस टाइम पे काफ़ी विवादित रहा हो, इसलिए पूछा गया था। Which movie has won the best picture award at the Oscar awards? ये जो अवार्ड हैं ये तो आपको पता करना ही करना। उस टाइम मूनलाइट मूनलाइट ने जीता था, इस बार कौन है देख लेना एक बार। अभी नहीं आया है शायद ऑस्कर, तो नहीं आया तो आगे जब तक एग्जाम हुआ तब तक वो आ जाएगा, तो उस टाइम आप पता कर लेना। Which state is set to become the first Indian state to have a public registry of sex offenders? किसने किया था? जो सेक्स ऑफेंडर्स हैं उनका एक पब्लिक रजिस्ट्री करना शुरू कर दिया था पब्लिक में, ताकि लोगों को पता चलना चाहिए कि इसने सेक्स क्राइम किया है। तो ये केरला से रिलेटेड है। नेक्स्ट देखिए, which among the following cinema theatre, Delhi में एक बहुत पुराना सिनेमा थिएटर था, रीगल नाम का था, वो लंबे टाइम के बाद पचासी साल के बाद बंद हुआ था। तो एक अपने आप में एक हिस्टोरिकल था, लोग जाते भी थे। काजीरंगा नेशनल पार्क, तो नेशनल पार्क आपको पता होना चाहिए, असम में ही। Which public sector bank has signed MOU, banking से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड आ गया आपका। On which date government of India had announce the demonetisation, <laughs> ये ये ज़बरदस्त काम था मोदी जी का, तो ये तो बनना ही बनना था। और देख लेना भाई साहब, और कोई मोदी जी ने भी बढ़िया काम किया और तो उससे भी क्वेश्चन बन सकता है। आठ नवंबर 2016 को ये काम हुआ था। Who became the first Indian woman to win Olympic silver medal? PV Sindhu पहली महिला बनी थी। On which date world tobacco day? तो वर्ल्ड टोबैको डे जो है अभी हाल फिलहाल में गया है, जस्ट दो तीन दिन पहले, इकतीस मई को ये सेलिब्रेट होता है, और, और एक मई को जो है आपका श्रमिक दिवस सेलिब्रेट होता है, एक मई को, हाँ। और अंत अंतर्राष्ट्रीय या राष्ट्रीय दूध दिवस जो है अभी आपका एक या दो जून को गया है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए, milk day. In which year the first women combat officer of BSF was commissioned in India 2017 and what is the timing for World Earth Hour? ये आपको पता होना चाहिए, हर साल होता है। वर्ल्ड अर्थ आवर क्या होता है भाई? इसमें साल में एक दिन रात के टाइम पर पूरी दुनिया में जब रात होती है, जिस टाइम जहाँ रात होती है, अमेरिका में जिस टाइम रात हुई उस टाइम पर, इंडिया में जब रात होगी उस टाइम पर, एक घंटे के लिए सारी अपील की जाती है। और मोस्टली लोग करते भी हैं, जो नहीं करते वो शायद जागरूक नहीं होते उतने, उन्हें नहीं पता होता, लेकिन जो पता होता वो फॉलो करते हैं चीज़ को, कि सारे लोग एक साथ एक घंटे के लिए जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं, लाइट, बल्ब, पंखे, कूलर, एसी, सब कुछ बंद कर देते हैं। ये बिजली बचाने के लिए और पॉल्यूशन को कम करने के लिए होता है। इसके बाद देखिए, हमने अभी तक देखा पंद्रह क्वेश्चन हिंदी का था, पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश का था, उसके बाद तीस क्वेश्चन जो था आपका करंट अफेयर का था। अब तीस क्वेश्चन आपके सामने न्यूमेरिकल एंड रीजनिंग का है। न्यूमेरिकल एंड रीजनिंग का आपका मैथ और रीजनिंग से रिलेटेड है, तो इसको मैं यहाँ पे करवा नहीं पाऊंगा, ये तो बोर्ड पे ही संभव है, तो यहाँ पर सिर्फ आंसर बताने का फ़ायदा है नहीं।
इसको आप देख लें आराम से, वीडियो को रोक रोक करके इसको आराम से देख लें और करना चाहें तो कर लें। होगा तो मैं इसको जो future times coaching, future times coaching और फ्यूचर टाइम्स टीचिंग जहाँ पर मेरी क्लासेस चलती हैं तो वहाँ पे मैं स्मार्ट बोर्ड पे इसको करा दूँगा और जो हमारे मैथ के फैकल्टी हैं, रीजनिंग फैकल्टी, वहाँ पे करवा देंगे। यूट्यूब यूट्यूब पे रहेगा, ये कोई पेड कोर्स नहीं रहेगा। तो जो मैंने बोला है आपसे प्रॉमिस किया वही चलेगा, इसमें टेंशन मत लेना। और इसमें देखिए जो जहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग पूछते हैं वो आपके सामने आ गया। कंसर्न सब्जेक्ट, सर प्राइमरी के लिए कंसर्न सब्जेक्ट का क्या मतलब है, कंसर्न सब्जेक्ट में कौन कौन सा सब्जेक्ट आएगा? तो सिंपल सी बात है मेरे भाई और बहनों कि जो कंसर्न सब्जेक्ट में ना, जो सब्जेक्ट आपको आपकी क्वालिफिकेशन में है और जो सब्जेक्ट आपको पढ़ाना है वो सब्जेक्ट कंसर्न सब्जेक्ट में पूछा जाएगा। इसमें चार सब्जेक्ट पूछा गया है आपसे। कंसर्न सब्जेक्ट, कंसर्न सब्जेक्ट में टोटल साठ क्वेश्चन है, साठ नंबर का, जिसमें से हिंदी पंद्रह क्वेश्चन है, इंग्लिश पंद्रह क्वेश्चन है, मैथ पंद्रह क्वेश्चन है और ईवीएस पंद्रह क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखिएगा हिंदी में जो पहला क्वेश्चन है आपका, अभ्यागत आगंतुक पाहुना किस शब्द के पर्यायवाची हैं? तो जो लोग गांव से रिलेटेड हैं उनको पता होगा, ये सारे जो हैं अतिथि, अतिथि वर्ड से रिलेटेड है। उपमेय में उपमान का आरोप होने पर कौन सा अलंकार होता है? तो ये आपका उत्प्रेक्षा होता है, ज्यों त्यों इस तरह के। वाक्य में रेखांकित शब्द का सही शब्द चुनिए। उज्जवल कैसे लिखा जाता है? लोगों ने केस कर दिया था इसके ऊपर। हम्म, उज्जवल ये ठीक है। सही वर्तनी क्या है? ज्योत्सना, ज्योत्सना, हाँ ये आपका ज्योत्सना, ये ठीक है। नवरात्र में कौन सा समास है? नवरात्र में कौन सा समास है? तो नवरात्र में कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि, द्वंद्व तो होगा नहीं, कर्मधारय भी नहीं होगा, बहुव्रीहि नहीं होगा। बहुव्रीहि में क्या होता है? शब्द कुछ और होता है, उसका अर्थ कोई स्पेसिफिक कोई और चीज होती है, जैसे विष्णु जी, कमल, इस तरह की चीजें उदाहरण है। द्विगु समास होगा क्योंकि जहाँ पर समूह का बात आ जाता है, समूह के जिक्र हो जाता है, वहां पर द्विगु समास आ जाता है। नवरात्र मतलब नवरात्रों का समूह। उल्लास का संधि विच्छेद क्या होगा? उत जमा लास। और उत्कृष्ट शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? उत्कृष्ट का अपोजिट होता है निकृष्ट, अपकृष्ट नहीं होगा, निकृष्ट होगा, ठीक है ना। तो ये देखो फंसाने वाले क्वेश्चन है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं? जब दो शब्द आपस में मिलते हैं, दो शब्द आपस में मिलते हैं तो उसे समास कहा जाता है, और जब दो वर्ण आपस में मिलता है तो उसे संधि कहा जाता है, ध्यान रखना। पवन का संधि विच्छेद क्या होगा? पो जमा अन। निम्नलिखित में से कौन सी वर्तनी अशुद्ध है? कृत्रिम ठीक है, दयनीय ठीक है, अछौनी ये ठीक है, बदनामी गलत है क्योंकि बदनामी होती है, बदनामी नहीं होती, ब होता है। कस्तूरी शब्द कौन सा लिंग है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग, इनमें से कोई नहीं। तो जो कस्तूरी शब्द है वो स्त्रीलिंग होता है।
इस पर भी कंप्लेन हुई थी, ऑब्जेक्शन गया था। एक शब्द में लिखिए जो अच्छे कुल में पैदा हुआ हो, जो अच्छे कुल में पैदा हो उसे क्या कहेंगे? कुलीन कहेंगे, है ना। लुटेरा शब्द में प्रत्यय बताइए, तो लुटेरा शब्द में कौन सा प्रत्यय है? एरा। आगे चलिए, निम्नलिखित स्वरों में से संयुक्त स्वर कौन सा है? संयुक्त स्वर, तो जो अ है ना, अ तो बिल्कुल शुद्ध है, आ ये भी शुद्ध है क्योंकि इसमें दो, दो जो है, दो अ हैं, अ जमा अ, आ बन गया। ई जो है, ई ये भी शुद्ध है क्योंकि इसमें दो छोटे ई है, ह्रस्व ई है, ई जमा ई, ई बन गया। लेकिन जो औ है, औ ये दो अलग अलग तरह के स्वर को मिलाकर के बना है, तो ये संयुक्त स्वर हो गया। नाक में दम कर देना मुहावरे का अर्थ बताइए, तो इसका अर्थ क्या होगा? नाक में दम, इसने मेरे नाक में दम कर रखा है, यानी बहुत परेशान करना है। अच्छा, ये देखिए इंग्लिश का जो है पांच क्वेश्चन है आपका पैसेज से रिलेटेड है, तो 106 से 110 तक पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसमें आपका पैसेज को पढ़ना है और ये करना है, तो ठीक है। और जब चूंकि इस बार क्या हो रहा है कि आपका एग्जाम ऑनलाइन है तो पैसेज ज़्यादा बड़ा नहीं रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 111, choose the word most similar in meaning to the given word fiasco. Fiasco का सिमिलर मीनिंग, सिमिलर मीनिंग वाला शब्द ढूंढना है। फियास्को का मतलब क्या है? असफलता। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? अब इसका सेम मीनिंग वाला शब्द फेस्टिवल तो होगा नहीं, फेस्टिवल तो सेलिब्रेशन हो जाता है। डिजास्टर, हैपनस्टेंस, सेरेमनी, डिजास्टर हो जाएगा, ठीक है। Choose the word most similar, अच्छा यहाँ भी सिमिलर वर्ड पूछ रहा है, in the given word frivolous. Frivolous का मतलब है हल्का, तुच्छ। तो इसका सेम मीनिंग वाला क्या होगा? पोसेसिव नहीं, पोसेसिव मतलब होता है अधिकार बहुत ज़्यादा, स्ट्रिक्ट कड़ापन, सीरियस नहीं, लाइट हार्टेड, लाइट हार्टेड हल्का, है ना। चलिए आगे देखिए, choose the most appropriate word to fill in the blank. Bus dash are going to increase. तो बस टिकट, इनकी जो बस ट्रेन, इनकी टिकट के जो पैसे होते हैं ना, उसके लिए फ़ी नहीं यूज करते, फ़ी स्कूल की होती है, रेट भी नहीं करते, बिल भी नहीं करते। बिल मार्केट का होता है, होटल का होता है, कपड़े का होता है। बस और ट्रेन फ्लाइट जो में जर्नी होती है, जर्नी के टिकट के पैसे को फेयर कहा जाता है, किराया कहा जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, identify the parts of the speech in bracket. The golden ring is too costly. जो कॉस्टली है वो कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है? तो एल वाई लगा हुआ है ना पीछे, तो ये जो हो जाएगा आपका एडवर्ब हो जाएगा। हालांकि कुछ एल वाई वाले अपवाद भी होते हैं, तो आपको वो भी पता होना चाहिए, हो सकता है बोर्ड आपको उसमें फंसा दे। Supply the correct preposition to fill in the blank. Mister Jolly is accused. Accused के बाद ना प्रीपोजिशन में आप पढ़ेंगे of, of, to, for, preposition है सारे। इन सब का यूज क्या है, कहाँ पर ये यूज होते हैं, कहाँ पर यूज नहीं होते, कहाँ पर हमेशा यूज होते हैं, वो आप जब इनको सही तरीके से तैयारी करेंगे, सही तरीके से इंग्लिश में पढ़ाई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। जो एक्यूज्ड वर्ड है ना, एक्यूज्ड वर्ड हमेशा अपने बाद ऑफ शब्द को लेके चलता है। तो यहाँ पर एक्यूज्ड के बाद ऑफ आएगा। Mister Jolly is accused of a criminal case. Which of this is the correct spelling? Difference, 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 difference. Correct answer ये हो जाएगा। Which is the correct passive voice for the sentence? Which is the correct passive voice for the sentence? तो सेंटेंस है आपका they will demolish the entire building. तो आपको पता है पैसिव वॉइस में क्या होता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बन जाता है, सब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो the entire building will be demolished by them, the entire building will be demolished by them, ये करेक्ट हो गया। Which of the phrase best express the idiom at sea? At sea का मतलब होता है कंफ्यूजन में होना, परेशान होना, चीज़ें समझ में नहीं आना। तो इसका जो आंसर होगा वो बैफल्ड हो जाएगा। Choose the correct preposition, the river flows dash the bridge. तो देखिएगा जो रिवर है, रिवर जो है आपको, रिवर कहाँ गई भाई, रिवर कहाँ गई, हाँ, the river flows dash the bridge, यानी जो नदी है वो बहती है ब्रिज के क्या, below, under, into, to. Below क्या होता है, जब एक बिलो का यूज वहाँ पे होता है जब एक स्टैंडर्ड साइज की बात करते हैं, कंपेरिजन की बात होती है। लेकिन यहाँ पर नदी बेचारी चुपचाप अंदर से जा रही है, तो इसे अंडर कह देंगे। Find out the word correctly spelled, जिसकी स्पेलिंग करेक्ट है वहाँ पर आंसर हो जाएगा। एक्सेसिबल की स्पेलिंग ये होती है, लर्न कर लेना, हो सकता है इनमें से कोई वर्ड रिपीट भी हो जाए, ठीक है। आगे देखिए, एवरेज ऑफ फर्स्ट 50 नंबर से, तो 1 से 50 तक का एवरेज निकालेंगे, करेक्ट आंसर ये आ जाएगा आपको। 3 digit number exactly divisible by 6, तीन अंकों की वो कौन सी संख्या है जो 6 से पूरी तरह डिवाइड हो जाएगा, तो 150 हो जाएगा इसमें आपको। A clock strikes once at 1 o'clock, twice at 2 o'clock, thrice at 3 o'clock, यानी एक घड़ी जो है एक बजने पर एक बार बजती है, दो बजने पर दो बार बजती है, तीन बजने पर तीन बार बजती है। How many times will it strikes in 24 hours? तो इसमें कुछ नहीं करना, आपका 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस योग निकालना है, प्लस निकालना है, जमा निकालना है, तो 156 आंसर आ जाएगा। Which of the following number gives 240 when added to its own square? ऐसी कौन सी संख्या है जिसके उसी के स्क्वायर में प्लस करने पर 240 आएगा? तो 15 को देखिए, 15 का स्क्वायर कितना होता है, 15, 15 या 225, इसमें 15 को प्लस कर दीजिए, क्योंकि वही कहा जा रहा है कि उस संख्या को उसके स्क्वायर में प्लस करने पर 240 आएगा। तो 15 का स्क्वायर हो जाएगा 225 plus 15 equal to 240। Two numbers are in the ratio of four is to five. If the sum of the number is 135, find the number.
यानी दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पाँच है। तो इसमें देखिएगा सिक्स टू सिक्सटी और सेवेंटी फाइव, पहला जो ऑप्शन है ना, पहला जो ऑप्शन है आपका हम्म, साठ और पचहत्तर जोड़ के देखिए कितना हो रहा है, एक सौ पैंतीस हो रहा है ना, बाकी में और किसी में एक सौ पैंतीस हो ही नहीं रहा, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल तरीके से हो गया। What kind of number is thirty seven, जो थर्टी सेवन है, सैंतीस है, वो किस तरह का नंबर है, ऑड प्राइम, ये दोनों है, ऑड भी है और प्राइम भी है। Six minus five minus three plus ten, तो देखिए ब्रैकेट के अंदर जो है फाइव माइनस थ्री वो सबसे पहले सॉल्व होगा, तो फाइव माइनस थ्री क्या बन जाएगा, टू बन जाएगा। फिर six minus two plus ten, तो सिक्स का आगे कुछ नहीं मतलब प्लस का निशान है, तो टू का आगे माइनस का है, तो पहले हम प्लस करेंगे, तो सिक्स और टेन प्लस हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस टू करेंगे तो फोर्टीन करेक्ट आंसर आ जाएगा। Three bells ring at the interval of, ये एलसीएम का क्वेश्चन है, दस, पंद्रह और चौबीस का एलसीएम निकालेंगे तो एक सौ बीस आएगा। एक सौ बीस मिनट का मतलब हो गया, एक सौ बीस मिनट का मतलब हो गया दो घंटे, क्या हो गया, दो घंटे। तो पहली बार जब आठ बजे बजा है तो आठ बजे के बाद दो घंटे बाद यानी दस बजे बजेगा वो एक साथ। नेक्स्ट मैथ का देखिएगा, बाकी आप इस तरीके से कर सकते हैं, सिंपल है। Three x minus fifteen equal then x is equal to, यानी एक्स की वैल्यू क्या रखें कि वो जीरो आ जाए। एक्स की वैल्यू मैं पाँच रख देता हूँ, फाइव रखता हूँ, एक्स की वैल्यू फाइव रखता हूँ तो फाइव थ्री या fifteen, fifteen minus fifteen equal to zero. Seven x square minus two y minus is equivalent to, इसमें आपका बेसिकली फॉर्मूला लगेगा, फॉर्मूला नहीं है इसमें आपका माइनस जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और ये माइनस फाइव वाई, तो ये आपका बन जाएगा फोर एक्स स्क्वायर और माइनस टू वाई, हाँ four x square minus seven y बन जाएगा, करेक्ट है, ये आपका ठीक हो जाएगा। Triangle A B C is a right angle triangle, the आप पाइथागोरस प्रमेय लगाइएगा, आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फोर मीटर इसमें, यहाँ पर इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर इज इक्वल टू इसका स्क्वायर। नेक्स्ट है इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर प्लस करने पर आता है इसका स्क्वायर। और triangle with no side equal, जिसका एक भी साइड इक्वल नहीं उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे स्केलन ट्रायंगल, हिंदी में विषमबाहु त्रिभुज। The value of eight square divided by two cube, तो एट का स्क्वायर कितना हो जाएगा, एट का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटी फोर, टू का क्यूब कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। Next, the expression with one variable is, ऐसा कौन सा एक्सप्रेशन है इसमें, इसमें, इसमें और इसमें जिसमें सिर्फ एक वेरिएबल है। तो वेरिएबल का मतलब क्या होता है, जो A B C X Y इस तरह की जो वैल्यू है ना वो वेरिएबल होता है आपका।
वेरिएबल होता है। तो इसमें देखिए पहला आंसर होगा, क्योंकि इसमें क्या है, सिर्फ आपका एक्स है, बाकी में वाई भी है, वाई है, इसमें तीन है। A parallelogram which each of angle measures 90 degrees, एक ऐसा चतुर्भुज जिसके चारों एंगल 90 डिग्री हैं, वो क्या बनेगा, रेक्टेंगल बन जाएगा। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको ईवीएस देखना है, ईवीएस जिसे आप साइंस भी कह सकते हैं। इसमें देखिएगा ध्यान से क्वेश्चन किस तरीके से और क्या बना है। Nuclear family refers to dash, family includes, nuclear family में क्या होता है, कौन-कौन से लोग शामिल होते हैं न्यूक्लियर फैमिली में। तो न्यूक्लियर फैमिली में फैमिली पेरेंट्स होते हैं और उनके बच्चे होते हैं, बस और कोई नहीं होता। तो ये करेक्ट हो गया। Which of the following is not a cause of air pollution, इनमें से कौन सा जो है एयर पोल्यूशन कारण नहीं है। स्मोक तो है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, nitrogen gas, sulphur dioxide. Sulphur dioxide जो व्हीकल चलती हैं उनसे निकलता है। नाइट्रोजन गैस अपने आप में शुद्ध है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि जो पेशेंट वगैरह को ऑक्सीजन दिया जाता है उसमें भी नाइट्रोजन मिला के दिया जाता है। Which part of the plant evaporates water, यानी पौधे के कौन सा भाग जो है वो पानी छोड़ता है, स्टोमेटा छोड़ता है जो पत्तियों में होता है। कैरियर ऑफ डेंगू, डेंगू किससे फैलता है, तो आपको पता होना चाहिए Aedes mosquito. In which state of matter the distance between the molecule is minimum, यानी पदार्थ की कौन सी अवस्था में जो उसके कण है, कणों के बीच में बहुत कम जगह होती है, तो आपको पता होना चाहिए सॉलिड। सॉलिड के बाद जैसे उसको थोड़ा सा गर्म करते हैं, उसके जो पार्टिकल्स हैं थोड़े से दूर भागते हैं और वो लिक्विड बन जाता है। फिर वो और गर्म करेंगे और दूर भागेगा तो गैस बन जाएगा। सबसे कम जगह पार्टिकल्स के बीच में होती है सॉलिड में। Habitat of dog fish is sea, जो डॉग फिश है वो कहाँ रहती है, ज़्यादातर समुद्र में रहती है। Which of the following has minimum speed, maximum speed, इनमें से कौन सी, किसकी स्पीड सबसे ज़्यादा होती है, तो लाइट की स्पीड सबसे ज़्यादा होती है। आप देखिए आकाश में जब बिजली कड़कती है तो सबसे पहले आपके पास क्या आती है, चमक दिखाई दी जाती है कि हाँ बिजली कड़की है। आवाज़ उसके एक दो सेकंड, दो तीन सेकंड के बाद आवाज़ पहुँचती है। तो सबसे ज़्यादा स्पीड किसकी हुई, लाइट की हुई। अब आप यहाँ ध्यान ये दीजिए, आंसर पे भी ध्यान रखना है, लेकिन साथ के साथ ध्यान दीजिए क्वेश्चन किस तरीके का पूछा गया है, यहाँ पर किस किस टॉपिक से पूछा गया। क्या बहुत मुश्किल, कोई बहुत टिपिकल केमिस्ट्री में घुस गए, बायोलॉजी में घुस गए, नहीं। ये डेली लाइफ से रिलेटेड छोटे बच्चों की जानकारी जहाँ तक होनी चाहिए, पाँचवीं आठवीं के बच्चों को जो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए उन्हीं में से क्वेश्चन पूछा गया है, बाकी और कुछ नहीं है इसमें। टोबैको एडिक्शन एज, जो टोबैको है उसमें क्या होता है, उसमें निकोटीन होता है, पता होना चाहिए आपको। ओजोन लेयर कहाँ पाया जाता है, स्ट्रेटोस्फेयर में पाया जाता है। सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस है, किचन गैस भी बोल सकते हैं इसके आप। Next, CNG is compressed natural gas. Sugar is form of, जो शुगर है, चीनी है, किसका फॉर्म है, प्रोटीन है, फैट है, वाटर है, कार्बो-, कार्बोहाइड्रेट, करेक्ट आंसर है। Which one is non luminous, यानी इनमें से किसकी अपनी लाइट नहीं होती है, तो मून की अपनी लाइट नहीं होती है। The nature of relationship between condensation and evaporation is, जो कंडेंसेशन है इसको हिंदी में कहते हैं संघनन, क्या बोलते हैं हिंदी में इसको, संघनन, और इवोपरेशन को क्या बोलते हैं, वाष्पीकरण। तो इन दोनों में क्या संबंध है, संघनन में क्या होता है कि जो बादल है ना, बादल ऊपर में, वो दोबारा से बूंद बन करके नीचे टपक जाता है। बारिश इसी के कारण होती है। वाष्पीकरण क्या होता है, जो नीचे पानी है वो गर्म होकर के बूंद बन के ऊपर चला जाता है। ये दोनों क्या कैसी प्रक्रिया होगी, ये दोनों अपोजिट प्रक्रिया होगी। Which is called power house of the cell. Cell कोशिका का पावर हाउस क्या कहलाता है, माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है। Our head is made up of only one movable bone, it is called. हमारे पूरे सर, पूरे सिर में, हमारे पूरे सिर में जो है, है ना, हमारे पूरे सिर में सिर्फ एक ही बोन हिलने वाली होती है, मूव करने वाली होती है, जो है जॉ बोन। जो हमारे ये वाला पोर्शन है, नीचे वाला, नीचे वाला है, ऊपर वाला जो फिर भी नहीं चलता, ऊपर का जो जबड़ा है वो स्थिर रहता है, नीचे का जबड़ा हम चबाते हैं तो नीचे के जबड़े को ही ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते रहते हैं चबाने के लिए, ठीक है। तो ये आपका आंसर हुआ। आप उम्मीद समझ गए होंगे कि सबसे ज़्यादा फोकस आपको इस बात पे कीजिएगा कि जो कंसर्न सब्जेक्ट है उसमें क्या-क्या पूछा गया है और उसका लेवल क्या है, ठीक है। घबराइएगा नहीं, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, कॉन्सेप्ट ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर कीजिए, बस इतना ध्यान रखना है आपको और कुछ नहीं है इसमें। बाकी कोई डाउट हो, कुछ जानना हो तो कमेंट सेक्शन में डाल दें। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, फैमिली को बढ़ाइए थोड़ा सा, है ना। टीचर का मोटिवेशन यही रहता है, बाकी और कोई बात नहीं। फैमिली को बढ़ाइए मतलब जो अपना zone of pd की फैमिली है उसको बढ़ाइएगा। और कोई भी क्वेरी है तो कमेंट में डालिए, उसको कंफर्म किया जाएगा। बाकी कल फिर एक वीडियो 2018 का जो पेपर है उसको लेकर के आएंगे, तो बाकी बातें कल करेंगे। आज जितनी बातें हो सकती थी उसको हमने कर लिया। कमेंट सेक्शन में अपने विचार डाल दीजिएगा ताकि कल की जब वीडियो बनाऊँ तो मैं आपके उन सारी चीज़ों को लेकर के उसमें साथ ही साथ काम कर सकूँ। चलिए, गुड नाइट।